जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh foji. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं assam rifle के अंदर जो जवान washerman post पे भर्ती हो जाता है तो उसको कितनी salary मिलती है, ट्रेनिंग के दौरान कितनी salary मिलेगी, आफ्टर ट्रेनिंग कितनी salary मिलती है, कौन-कौन से अलाउंस मिलते हैं, किस जगह पे salary सबसे ज़्यादा मिलती है। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों assam rifle के अंदर हम washerman post की बात करें तो जो ट्रेडमैन से washerman से जो post होती है ये कांस्टेबल रैंक की post होती है। तो अब पहले हम बात करेंगे कि जैसे आप भर्ती हो जाते हैं ट्रेनिंग के बाद में अलाउंस वगैरह सब कुछ मिलने के बाद आपको कितनी salary आपकी per month बनती है। तो आपको सबसे पहले बनती है बेसिक पे। तो बेसिक पे जो होती है कांस्टेबल रैंक की वो होती है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये। अब आपको जो भी अलाउंस का परसेंटेज जो होता है वो आपको इक्कीस हज़ार सात सौ के ऊपर बनता है। अब इक्कीस हज़ार सात सौ के ऊपर अभी वर्तमान में thirty four percent D A बन रहा है। जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी हैं, जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस force के कर्मचारी हैं, सबको चौंतीस परसेंट डी ए मिलता है। तो आपको इक्कीस हज़ार सात सौ पे चौंतीस परसेंट डी ए बन जाता है। तो चौंतीस परसेंट डी ए इक्कीस हज़ार सात सौ का सात हज़ार तीन सौ अठहत्तर बनता है। तो आपका डी ए और आपका एच आर ए दोनों करके लगभग आपकी जो salary बन जाती है वो उनतीस हज़ार के समथिंग आपकी बन जाती है। इसके बाद आपको मिलता है H R A. H R A जो मिलता है ये मिलता है आपकी जो शहर है, आपका जो घर है वो किस कैटेगरी में आता है, यानी कि भारत के जितने भी शहर हैं, सभी ग्रामीण क्षेत्र हैं, सभी को तीन कैटेगरी में बांटा गया है, X category, Y category, Z category. अगर आपका घर एक्स कैटेगरी में पड़ता है तो आपको सत्ताईस परसेंट एच आर ए मिलेगा। अगर आपका घर वाई कैटेगरी में पड़ता है अठारह परसेंट, अगर जेड कैटेगरी में आपका घर आता है तो आपको नौ परसेंट एच आर ए मिलता है। अगर हम मान के चले कि आपको नौ परसेंट भी एच आर ए मिलता है तो लगभग आपको दो हज़ार रुपये के समथिंग आपको एच आर ए मिल जाता है, यानी कि उन्नीस सौ तिरपन रुपये आपका एच आर ए बनता है। इसके बाद हम बात करते हैं रिस्क अलाउंस की। तो जो रिस्क अलाउंस होता है वो डिपेंड करता है कि आप assam rifle के अंदर किस क्षेत्र के अंदर आपकी तैनाती है। तो assam rifle के अंदर आपको नौ हज़ार सात सौ रुपये रिस्क अलाउंस भी मिलता है, सात हज़ार चार सौ उनहत्तर भी मिलता है, सत्रह हज़ार तीन सौ भी मिलता है। वो डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग किस जगह पे है। अगर मान लो आपकी पोस्टिंग नागालैंड वगैरह में है तो आपको नौ हज़ार सात सौ रुपये रिस्क अलाउंस मिलता है। तो हम मान के चलेंगे आपको नौ हज़ार सात सौ रुपये रिस्क अलाउंस मिलता है। तो इसके अलावा टी पी टी कई जगह पे जैसे टी पी टी मिलती है तो लगभग दो हज़ार एक सौ आठ रुपये टी पी टी बन जाती है। तो आपकी basic pay, H R A, D A, T P T, risk allowance, इसके अलावा आपको छोटा मोटा अलाउंस जैसे आपका सोप टॉयलेट अलाउंस वगैरह ये मिलता है फोर्टी फाइव रुपीज़। तो इन सबको मिला के लगभग आपकी बयालीस हज़ार आठ सौ रुपये के समथिंग आपकी salary बन जाती है। ये जो salary की बात करें हम ट्रेनिंग से बाद की salary की बात कर रहे हैं, जैसे आप किसी भी बटालियन के अंदर तैनाती आपकी हो जाती है तब की। अब इसके अंदर आपकी कटौती भी होती है। तो जो मेन कटौती जो होती है वो होती है आपकी न्यू पेंशन सिस्टम के अंदर कटौती होती है आपकी। तो ये जो आपकी बेसिक पे और जो डीए होता है इसका दस परसेंट की आपकी कटौती होती है, यानी कि आपका जो बेसिक पे इक्कीस हज़ार सात सौ प्लस में आपका चौंतीस परसेंट डी ए, इन दोनों को जोड़ के जो दस परसेंट बनता है लगभग उनतीस सौ रुपये के आसपास आपकी सैलरी से कट जाता है। इसके अलावा जितना आपका दस परसेंट आपका कटता है और चौदह परसेंट इसके अंदर गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन होता है, यानी कि आपका जो न्यू पेंशन सिस्टम का एक अकाउंट होता है उसके अंदर हर महीने आपकी बेसिक पे और डीए का thirty four percent sorry twenty four percent उसके अंदर ऐड होता रहता है, जिसमें दस परसेंट आपका रहता है, चौदह परसेंट गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन रहता है। तो इस प्रकार से लगभग आपकी उनतीस सौ रुपये की समथिंग कटौती हो जाती है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो जैसे आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होती है, ट्रेनिंग कंप्लीट होते ही आप बटालियन ज्वाइन करते हैं तो लगभग आपकी मतलब कैश इन हैंड सैलरी आपकी चालीस हज़ार रुपये आपके अकाउंट में सैलरी आ जाती है फर्स्ट सैलरी लगभग। और थोड़ा बहुत हज़ार दो हज़ार के ऊपर नीचे का वो डिपेंड करता है आपकी जो बटालियन है उसके अंदर आपको रिस्क अलाउंस कितना मिलता है। तो मिनिमम से मिनिमम भी हम मान के चलें तो थर्टी फाइव थाउजेंड से अबव आपके अकाउंट में सैलरी आनी आनी है हंड्रेड परसेंट है। आप बिल्कुल से जो कम से कम रिस्क अलाउंस जिस क्षेत्र में मिलता है उसमें भी अगर आपकी तैनाती हो जाएगी थर्टी फाइव थाउजेंड तो आपको सैलरी मिलनी मिलनी है, उससे ज़्यादा ही मिलेगी। इसके बाद हम बात करें ट्रेनिंग के दौरान, जैसे आपने ट्रेनिंग कंप्लीट के बाद की तो मैंने सैलरी बताई, अगर ट्रेनिंग से पहले की हम बात करें तो ट्रेनिंग से पहले आपको जो टीपीटी और जो रिस्क अलाउंस होता है ये लागू नहीं होता है। तो इसके अंदर आपकी जो सैलरी बनती है लगभग मतलब आपको बेसिक पे इक्कीस हज़ार सात सौ, डी ए, एच आर ए ये सब करके लगभग आपकी तीस हज़ार के आसपास सैलरी बनती है, जिसके अंदर आपकी कटौती भी हो जाती है। तो अट्ठाईस से लेके उनतीस हज़ार रुपये के समथिंग आपको सैलरी फर्स्ट में मिलती है। लेकिन आपकी जो सैलरी बढ़ोतरी होती है वो होती है आपकी ट्रेनिंग के बाद में, वो डिपेंड करेगा कि आपको कितना रिस्क अलाउंस मिलता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि जैसे आप भर्ती हो तो मैं लगभग आपको तीस हज़ार रुपये सैलरी तो आपको मिलेगी मिलेगी अगर आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई है या नहीं हुई है। और ट्रेनिंग के बाद में आपको थर्टी फाइव थाउजेंड से अब वो सैलरी आपको मिलने मिल थर्टी फाइव थाउजेंड से लेकर फिफ्टी थाउजेंड तक आपको वो डिपेंड करेगा कि आपको कौन कौन से अलाउंस मिलते हैं। तो जहाँ तक मेरा विचार है आपको सैलरी के संबंध में पूरी जानकारी आपको मिल गई होगी। अगर इसमें फिर भी आपको किसी प्रकार का डाउट हो कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और शेयर करना भूलें। जय हिंद।